Bharat ने श्रीलंका के खिलाफ मोहाली टेस्ट में दूसरे दिन अपनी पारी आठ विकेट पर पाँच सौ चौहत्तर रन बनाकर घोषित कर दी। अनुभवी ऑलराउंडर Ravindra Jadeja ने अपने कैरियर की सर्वश्रेष्ठ पारी खेली। Jadeja ने दो सौ अट्ठाईस गेंदों पर नाबाद एक सौ पचहत्तर रन बनाए। बाएं हाथ के इस बल्लेबाज ने दो सौ अट्ठाईस गेंदों पर सत्रह चौके और तीन छक्के लगाए। पंजाब क्रिकेट संघ स्टेडियम में शनिवार को Jadeja छाए रहे। रविचंद्रन अश्विन ने भी बयासी गेंदों पर बासठ रन की पारी खेली। समी बीस रन बनाकर नाबाद लौटे। Jadeja जिस अंदाज में खेल रहे थे उससे एक समय ऐसा लगा कि कैरियर का पहला दोहरा शतक वो आसानी से जड़ देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और अब इसी को लेकर काफी ज्यादा विवाद गर्मा गया है। Jadeja को आखिर डबल सेंचुरी क्यों नहीं लगाने दी? Jadeja को डबल सेंचुरी न लगाने को लेकर लोगों ने सचिन को भी याद कर डाला। क्या है पूरा विवाद, क्या है पूरा मैटर, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे सब कुछ, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ही है Ravindra Jadeja के बहुत ही बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं ताकि क्रिकेट जगत की तमाम बड़ी अपडेट आप तक पहुंचती रहे। खैर, पहले Ravindra Jadeja को लेकर, उनके दोहरे शतक को लेकर आखिर इतना ज्यादा विवाद क्यों हो रहा है, ये बताने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि Jadeja भारत की तरफ से इंटरनेशनल क्रिकेट में पाँच हज़ार रन और चार सौ विकेट लेने वाले सिर्फ दूसरे क्रिकेटर हैं। इससे पहले यह रिकॉर्ड पूर्व कप्तान कपिल देव के नाम था। Jadeja ने इस मैच में जैसे ही एक सौ पचास से ज्यादा रन की पारी खेली, यह रिकॉर्ड हासिल करने वाले वो दूसरे खिलाड़ी बन जाते हैं। कपिल देव ने भारत के लिए तीन सौ छप्पन इंटरनेशनल मैच खेले। इस दौरान उनके बल्ले से नौ हज़ार इकतीस रन और उन्होंने छह सौ सत्तासी विकेट भी लिए थे। श्रीलंका के खिलाफ जैसे ही Ravindra Jadeja ने मोहाली के मैदान पर एक सौ चौसठवां रन बनाया तो वे भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में सात नंबर पर सबसे बड़ी पारी खेलने वाले बल्लेबाज बन गए। उनसे पहले नंबर सात पर कपिल देव ने एक सौ तिरसठ रन की पारी खेली थी। बाएं हाथ के बल्लेबाज Ravindra Jadeja के इंटरनेशनल कैरियर की यह सबसे बड़ी पारी है, जबकि उनके टेस्ट कैरियर का ये दूसरा शतक था। भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने पाँच सौ चौहत्तर रन पर आठ विकेट पर पारी घोषित कर दी और Ravindra Jadeja दो सौ अट्ठाईस गेंदों में एक सौ पचहत्तर रन बनाकर नाबाद लौटे। खैर, Ravindra Jadeja के बारे में आखिर इतना ज्यादा बवाल क्यों हो रहा है, आइए अब इसके बारे में भी नजर डालते हैं। दरअसल Ravindra Jadeja जिस अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे उससे एक समय लगा कि वह कैरियर का पहला दोहरा शतक आसानी से जड़ देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Jadeja जब धीरे धीरे डबल सेंचुरी की ओर बढ़ रहे थे तभी कप्तान Rohit Sharma ने पारी घोषित करने का ऐलान कर दिया। इसके बाद टी ब्रेक भी ले लिया गया और रोहित की पारी घोषित करने के समय पर लोगों ने सवाल उठाए। रोहित social media पर फैंस टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़ और रोहित की आलोचना करने लगे। फैंस का कहना है कि Jadeja के पास दोहरा शतक जड़ने का सुनहरा मौका था, लेकिन कोच और कप्तान ने पूरा नहीं होने दिया।
Ravindra Jadeja को रोहित ने नहीं बनने दिया दोहरा शतक, गौतम गंभीर ने भी इस पर कह डाली बड़ी बात। कई यूजर्स साल दो हज़ार चौदह के दौरे को भी याद कर रहे हैं, जब टीम इंडिया द्रविड़ की कप्तानी में पाकिस्तान दौरे पर थी। उस समय मुल्तान टेस्ट मैच में सचिन तेंदुलकर एक सौ चौरानवे रन पर बल्लेबाजी कर रहे थे, तभी द्रविड़ ने पारी घोषित कर सबको चौंका दिया था। उस समय द्रविड़ कप्तान थे और अब कोच की भूमिका में है। यूजर्स ने लिखा, क्या रोहित या Virat Kohli यदि Ravindra Jadeja की जगह होते तो क्या वे पारी घोषित करते? एक अन्य यूजर ने लिखा, मैं पूरी तरह से राहुल द्रविड़ का बहिष्कार करता हूं, यह अनुचित है। Ravindra Jadeja डबल सेंचुरी के हकदार थे। लेकिन इस विवाद के बारे में आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।